नमस्कार दोस्तों अभी इंडिया नेपाल और चाइना के जियो पॉलिटिक्स में कुछ ऐसे इवेंट हुए हैं जिसे ज्यादा तर इंडियन मीडिया ने कवर नहीं किया है और मुझे लगता है कि इंडिया और नेपाल के रिलेशन के लिए इस टॉपिक को समझना जरूरी ह नेपाल कई बार ऐसा एलिगेशन लगाया है कि नेपाल के पॉलिटिक्स में इंडिया बहुत ज़्यादा इंटर्वीन करता है आपको इस टॉपिक से पता चल जाएगा कि चाइना कितना ज़्यादा इंटर्वेंशन कर रहा है नेपाल के पॉलिटिक्स में और नेपाल को नेपाल इसके अगेंस्ट बिल्कुल एस्टेटमेंट नहीं दे रहा है कि चाइना उसके पॉलिटिक्स में इंटर्विन कर रहा है, in fact उनके इंटर्वेंशन को नेपाल गवर्मेंट काफी वेलकम कर रही है, तो यह काफी वरिंग फैक्ट है इंडिया के लिए, क्योंकि आखी नेपाल की गवर्मेंट में आने वाली थी, जिस पाटी की गवर्मेंट है वहाँ पे, कुश्ट पार्टी की वो टूटने वाली थी उसे चैनीज इंवोई ने सीरीज ओप मिटिंग करते हुए उस गवर्मेंट को बचा लेती है, इतना ही नहीं बलकि सी जिंग नेपाल के प्रेसिडेंट से 40 मिनत तक बाते करते हैं, तो हम देखते हैं कि इसका क्या इंपोर्टेंस है, चाइना इतना जादा इंटरेस्टेड नेपाल में क्यों है और इससे इंडिया और नेपाल के रिलेशन पे क्या फर्क परता है, हम आगे जाएं, उसके पहले आप एक का बहुत ही जादा मैजरेटी है, आप देख सकते हैं कि लोवर हाउस में और मुस्स 63% मैजरेटी है और अपर हाउस में अरॉंड 84% मैजरेटी है, तो इतनी बड़ी पार्टी, अगर आप पूरे साउथिस्ट एसिया में देखिए, तो कमिनिस्ट पार्टी और नेपाल सब कमिनिस्ट पार्टी के दो पार्ट आते हैं, जिसमें से एक जो मार्सिस्ट लेनिनिस्ट पार्टी है और दूसरा जो माविस्ट पार्टी है, 2018 में इन दोनों पार्टियों का मर्जर होता है, जिसमें भी कहा जाता है कि चाइना का बहुत बड़ा रोल होता है, तो ये दोनो 18-19 collection में इतनी ज्यादा majority में communist party आती है अब बात है कि China क्या इसमें किया है तो हम देखते हैं कि recently कुछ 15 दिन पहले जो दोनों पार्टियों का merger हुआ था उसमें जब भी दो पार्टियों का merger होता है तो थोरे power race start हो जाते हैं और उनमें rift होता है तो ऐसा ही देखा गया कि वह हाँ पे भी rift होती है और इस rift के दौरान जो चाइना के इन्वाइ है चाइना के ambassador है नेपाल में होई यूआंची यह series of meeting करते हैं सारे party members के साथ जिनको concern है उन लोगों के साथ ऐसे लग रहा है कि यह उनकी country है और वो party को lead कर रहा है ऐसा चाइना ने कभी नहीं किया था कि बिल्कुल publicly वो काफी meeting कर रहा है और किसी country के politics को influence कर रहा है तो काफी series of meeting करते हैं सबका concern समझते हैं और इसमें भी कोई दोमत नहीं है कि जैसे इंडिया में भी विधायोकों को खरीद फरुक्त होते हुए कई बार पाया गया है तो इसमें भी कोई दोमत नहीं है कि चाइन लोगों के concern को resolve करने के लिए पैसे भी खर्च की होगी लेकिन obviously वो बाते मेडिया में बहुत जल्दी नहीं आती है हो सकता है बाद में आये या ना आये लेकिन series of meeting करती है और meeting करने के बाद ये ensure करती है कि KP-OLE की सरकार वहाँ बनी रहेगी इतना ही नहीं चाइना officially a statement issue करता है कि KP-OLE काफी अच्छा government चला रहे है और चाइना चाहती है कि वो government को continue करें चाइना के president Xi Jinping नेपाल के president विद्या देवी भंडारी से 40 मिनत तक बाते करते हैं जिसमें obviously उनका अभी recently kidney transplant हुआ है उसके बारे में बाते करते हैं और नेपाल के politics के बारे में बाते करते हैं और फिर यह official statement आता है कि China KP-OLE को समर्थन करता है बाते है कि China इतना ज्यादा intervene नेपाल के politics में क्यों कर रहा है इसके कई सारे कारण है जैसे आप देख सकते हैं कि पहली बात तो कि वहाँ पे अभी जो सरकार है वो Communist Party की सरकार है Communist Party by principle Maoist नाम में ही है उनका तो by principle वो China से close मानती है दूसरा कारण है कि नेपाल build and road initiatives जो है चाइना का वो recently sign कर चुका है और वो उसका part है तो यह उनका strategic goal भी है इसके अलावे तिसरा कारण है कि अगर आप यह नीचे का article देख सकते हैं कि 90% जो नेपाल का FDI है वो चाइना से आ रहा है तो इतने सारे नेपाल का dependency चाइना के उपर है या चाइना का dependency नेपाल के उपर है चाइना नहीं चाहती है कि वहाँ पर political unstability आये especially जब communist party power में है क्योंकि जब तक communist party वहाँ power में है वो इंडिया के against भी a statement देती आई है और दे सकती है जबकि नेपाल के against statement नहीं देते यह आप recently एक example से समझ सकते है चाइना ने एक official tutor में ये claim कर दिया था कि Mount Everest उनका part है और इसके against मैं भी surprise था कि इसके against नेपाल के एक भी official statement नहीं आये कि चाइना को ऐसा claim नहीं करना चाहिए इसके अलावे अगर आप देखिए तो इंडिया अभी जो एक road बनाया है वो road इंडिया के land में है बट इसके बाब जो दो चुकी border से touch होड़ा था नेपाल ने कहा कि वो उनका land है और इंडिया नेपाल border पे वो security guard बढ़ा देंगे तो यह recently देखा जा रहा है कि काफी जादा नेपाल के तरब से anti-India statements आ रहे हैं लेकिन चाइना के against वो कोई भी statement नहीं दे रहा है तो यह था इस topic analysis होप आपको यह topic समझ में आया होगे आप अपना feedback comment में लिख कर ज़रो बताए अभी के लिए धन्यवाद